हम में से लगभग हर किसी ने कभी ना कभी एक बार ये जरूर सुना होगा कि तमिलनाडु राज्य में हिंदी बोलने वालों को एक अलग निगाह से देखा जाता है, लेकिन इस सवाल का जवाब नहीं मिलता कि आखिर क्यों, जबकि हिंदी का विरोध बाकी नॉन हिंदी स्टेट्स में भी होता है जहां हिंदी नहीं बोली जाती, फिर तमिलनाडु में ही सबसे अधिक हिंदी से हेट क्यों की जाती है? आज इसी सवाल का जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्यों तमिलनाडु में ही हिंदी को सबसे अधिक नापसंद क्यों किया जाता है, क्या है इसका इतिहास, तमिलनाडु में हिंदी विरोध की जड़ में आखिर क्या है, जानेंगे आज के इस एपिसोड में। नमस्कार, मैं Shyam Meera Singh. तमिलनाडु में हिंदी भाषा के विरोध की जड़ें थोड़ा पीछे जाती हैं, इसके लिए थोड़ा सा इतिहास की कोख में उतरना होगा। भारत में यूरोप से सबसे पहले कौन आए? पुर्तगाली आए। इन पुर्तगालियों के साथ साथ ईसाई मिशनरियां भी धर्म प्रचार के लिए भारत आईं। अब ईसाई मिशनरियों को अपने धर्म प्रचार के लिए चाहिए था धार्मिक साहित्य, धार्मिक किताबें, इसलिए भारत में सबसे पहले पुर्तगालियों ने ही साल 1556 में पहली प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत की और भारी मात्रा में धार्मिक पुस्तकें छापना शुरू कर दिया। अब डच आए, चाहे फ्रांसीसी आए, चाहे डेन आए, चाहे फिर अंग्रेज आए, इन सबके साथ ही ईसाई मिशनरियां आईं और उनके साथ ही भारत में अंग्रेजी आई। भारत में अंग्रेजी शिक्षा के प्रसार में सबसे अधिक हाथ इन ईसाई मिशनरियों का ही था। लेकिन इनके साथ दिक्कत ये थी कि ये सिर्फ अपनी भाषा ही नहीं सिखा रहे थे, बल्कि लोगों में अपने धर्म का प्रचार भी कर रहे थे और बाकी धर्मों को नीचा दिखाने वाली बातों का प्रसार भी करते थे। जैसे हिंदू धर्म को अंधविश्वासी कहना, तो इस्लाम के पैगंबर साहब को झूठा पैगंबर बताना। ईसाई स्कूलों में पढ़ाई जा रही इन टिप्पणियों से दोनों धर्मों के लोग भड़क गए। यहीं से शुरू होते हैं कुछ पंगे जो अंततः तमिलनाडु में एंटी हिंदी आंदोलनों का कारण बनते हैं। मात्र 15 साल में ही, यानी 1815 से लेकर 1830 के बीच ही अकेले मद्रास में ही, यानी आज के तमिलनाडु में मद्रास मिशनरी सोसाइटी के द्वारा 117 स्कूल खोले गए। ये सिर्फ एक ईसाई मिशनरी के आंकड़े हैं, बाकी मिशनरियों ने भी भारत समेत मद्रास में बहुत सारे ईसाई स्कूल खोल डाले। बीबीसी की एक रिपोर्ट ने ब्राह्मण और नॉन ब्राह्मण नाम की किताब को कोट करते हुए लिखा है कि साल 1832 तक केवल तमिल भाषा में ही 40,000 से ज़्यादा ईसाई धार्मिक पर्चे और किताबें छापे गए। अठारह तक इनकी तादाद 2,10,000 तक पहुंच गई। दक्षिण भारत में ईसाई मिशनरियों ने कितने बड़े पैमाने पर धावा बोला, इसका दूसरा उदाहरण यह है कि अठारह तक मद्रास में ग्यारह ईसाई मिशनरी स्कूल खोले गए, जिनमें करीब अड़तीस हजार बच्चे पढ़ते थे। हिंदू धर्म के खिलाफ प्रचारित की जा रही अपमानजनक बातों ने मद्रास में रहने वाले तमिल ब्राह्मणों को एकजुट कर दिया। तमिल ब्राह्मण बाकी के मुकाबले अधिक पढ़े लिखे थे, इन्हें संस्कृत भी आती थी तो अंग्रेजी भी आती थी। मद्रास यानी तमिलनाडु के ब्राह्मण समुदाय ने दक्षिण भारत में फैली इन ईसाई मिशनरियों के खिलाफ आवाज उठाना शुरू कर दिया। ईसाई मिशनरियों के विरुद्ध उन्होंने हिंदू धर्म की परंपराओं का प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया, संस्कृत का प्रचार शुरू कर दिया। लेकिन हिंदू परंपराओं को जीवित करने के ये अभियान एक तरह से ब्राह्मणों के वर्चस्व को बचाने के अभियान नजर आने लगे, क्योंकि हिंदू धर्म के उत्थान का मतलब था उसके शीर्ष पर बैठे ब्राह्मणों का वर्चस्व। अंग्रेजी शासन में भी ब्राह्मण समुदाय का भारी वर्चस्व था। इसे लेखक एस नारायण द्वारा दिए गए इन आंकड़ों द्वारा समझा जा सकता है। एस नारायण के अनुसार साल अठारह सौ बानवे से 1904 के बीच जो 16 भारतीय आईएएस चुने गए थे उनमें से 15 ब्राह्मण थे, यानी 16 में से 15 ब्राह्मण। इंजीनियर की पढ़ाई करने वाले 27 भारतीयों में से 21 ब्राह्मण थे। ये ब्राह्मण आर्यों को अपना पूर्वज मानते थे और संस्कृत भाषा को अपनी संस्कृति का हिस्सा मानते थे। इनकी आबादी तमिलनाडु की कुल आबादी का केवल 3% थी, लेकिन 20वीं सदी के आगाज के वक्त मद्रास यूनिवर्सिटी के 67% ग्रेजुएट केवल ब्राह्मण होते थे। सरकारी नौकरियों में उनका बोलबाला था। सचिवालय और ज़्यादातर जिलों के प्रशासन में भी ब्राह्मणों का ही दबदबा था। मद्रास हाईकोर्ट और बार में तो शायद ब्राह्मण ही वकील थे और ब्राह्मण ही जज थे, इसलिए ज़्यादातर बड़े पत्रकार भी इसी समुदाय से आते थे। जहां तक कि निजी कारोबारी कंपनियों में भी ब्राह्मणों का ही वर्चस्व था। तमिलनाडु में ब्राह्मण समुदाय के इस एक एकतरफा वर्चस्व ने बाकी समुदाय के सामाजिक कार्यकर्ताओं को एकजुट कर दिया। उस वक्त तक आज़ादी का आंदोलन चला रही कांग्रेस पार्टी देश की सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी थी। इत्तेफाक से इनमें भी सबसे ज्यादा ब्राह्मण समुदाय के नेताओं का ही दबदबा था। मद्रास के तमिल नेता ये जानते थे कि कांग्रेस में रहकर ब्राह्मण समुदाय के वर्चस्व के खिलाफ नहीं लड़ा जा सकता, इसलिए साल 1916 में टी एम नायर और पिट्टी त्यागराया चेट्टी ने कांग्रेस से बगावत करके अपना एक गैर ब्राह्मण घोषणा पत्र जारी कर दिया। वहीं आध्यात्मिक गुरु मरमलाई अडिगल ने तमिल शुद्धिकरण का आंदोलन शुरू कर दिया। चूंकि वर्चस्वशाली ब्राह्मण समुदाय खुद को संस्कृत से जोड़ता था और खुद को आर्यों का वंशज कहता था, इसलिए मद्रास के इन तमिल नेताओं ने संस्कृत के आगे अपनी स्थानीय भाषा यानी तमिल भाषा को सामने खड़ा कर दिया। तमिल भाषा के प्रचार और उसकी शुद्धि के आंदोलनों के मेल से ही साल 1920 में जस्टिस पार्टी का जन्म होता है, जो तमिल पहचान के लिए लड़ने वाली राजनीतिक इकाई बन गई। पहली बार जस्टिस पार्टी के द्वारा मद्रास में कांग्रेस और ब्राह्मणों के वर्चस्व को राजनीतिक चुनौती दी गई। जस्टिस पार्टी के नेतृत्व में जल्द ही पूरे मद्रास में तमिल पहचान एक अहम मुद्दा बन गई। यह आंदोलन कांग्रेस विरोधी, ब्राह्मण विरोधी, संस्कृत विरोधी और उत्तर भारत और हिंदी विरोधी भी था। इसमें तमिल पहचान, तमिल भाषा और तमिल संस्कृति पर जोर दिया गया। धीरे धीरे ये वैचारिक आंदोलन अलगाव में बदलता गया और एक अलग तमिल राष्ट्र की मांग होने लगी, यानी अब द्रविड़ नाडु बनाए जाने की मांग उठने लगी। इस बीच साल 1937 के प्रसिद्ध चुनाव आते हैं, लेकिन इस चुनाव में भी कांग्रेस पार्टी जीत जाती है और कांग्रेस के ब्राह्मण नेता सी राजगोपालचारी Madras Presidency के सीएम बन जाते हैं। क्योंकि सी राजगोपालचारी कांग्रेसी विचारधारा से आते थे और राष्ट्रीय आंदोलन के तहत हिंदी पर जोर दिया जा रहा था, इसलिए वे तमिलनाडु में भी हिंदी के प्रचार की कोशिश करने लगते हैं। बीबीसी की रिपोर्ट के अनुसार राजगोपालचारी ने मशहूर राष्ट्रवादी तमिल पत्रिका स्वदेश मित्रम में 6 मई 1937 को लिखा कि जब हम हिंदी सीख लेंगे तभी दक्षिण भारत को सम्मान हासिल होगा। कहाँ तमिल स्वाभिमान का आंदोलन, कहाँ मद्रास के कांग्रेस सीएम का ये बयान। इस बीच राजगोपालचारी ने Madras Presidency के सभी सेकेंडरी स्कूल में हिंदी पढ़ाना अनिवार्य बनाने वाला एक सरकारी फरमान जारी कर दिया। यह आदेश कांग्रेस और राजगोपालचारी दोनों पर ही बैकफायर कर गया। अब पूरे तमिलनाडु में अनिवार्य हिंदी थोपने के खिलाफ आंदोलन चलने लग गए, अभियान चलने लग गए। जस्टिस पार्टी और मुस्लिम लीग ने मिलकर एक तमिल ब्रिगेड तैयार की, जिसने त्रिची से मद्रास तक की 42 दिनों की पदयात्रा निकाली। ये यात्रा दो सौ उनतालीस गांव और 60 कस्बों से गुजरी। इस पदयात्रा में बड़े स्तर पर लोग शामिल हुए। इस दौरान नारे लगे, आर्य हंस रहे हैं और तमिल रो रहे हैं और ब्राह्मण समुदाय मातृभाषा तमिल की हत्या कर रहे हैं। साल 1938 में हिंदी विरोधी कमांड की भी स्थापना कर दी गई और तमिल पहचान का मुद्दा मेन स्ट्रीम में आ गया। अब एक ऐसा नायक तो आना ही था जो ब्राह्मण समुदाय के वर्चस्व को और भी गंभीर चुनौती देता, और अब वो नायक जन्म ले चुका था। इस महान नायक का नाम था पेरियार, यानी पूरा नाम इरोड वेंकटप्पा रामासामी यानी ईवी रामासामी। पेरियार ने नारा दिया तमिलनाडु केवल तमिलों के लिए और एक अलग द्रविड़ राष्ट्र की मांग कर डाली। पेरियार के इस आंदोलन को मद्रास के बच्चे बच्चे का समर्थन मिला, चाहे वे कोई भी काम करते हों, चाहे किसी भी विचारधारा से आते हों। यही कारण है कि पेरियार को ही द्रविड़ आंदोलन का पिता कहा जाता है। साल उन्नीस सौ उनतालीस में पेरियार ही जस्टिस पार्टी के अध्यक्ष बन जाते हैं। पूरे मद्रास में तीन साल हिंदी विरोधी आंदोलन चलते रहे। इस बीच दूसरा विश्व युद्ध आ जाता है और इस विश्व युद्ध में भारतीय सैनिकों को भी बिना कांग्रेस और उसके मुख्यमंत्रियों से सलाह मशवरा किए ब्रिटेन की तरफ से लड़ने के लिए धकेल दिया जाता है। इसके विरोध में देश भर में कांग्रेस के सभी मुख्यमंत्रियों ने इस्तीफे दे दिए। कांग्रेस के मुख्यमंत्रियों के द्वारा इस्तीफा दिए जाने के बाद मद्रास में भी देसी विधानसभाओं का विघटन हो गया। अब मद्रास के गवर्नर लॉर्ड अर्सकाइन ने राजगोपालाचारी द्वारा जारी किया गया अनिवार्य हिंदी थोपने वाला सरकारी आदेश वापस ले लिया। साल 1944 में पेरियार ने जस्टिस पार्टी का नाम बदलकर द्रविड़ कजगम यानी डी के रख दिया। साल उन्नीस सौ उनचास में इस पार्टी में विघटन हो जाता है और सी एन अन्नादुराई नाम के एक बड़े तमिल नेता द्रविड़ मुनेत्र कड़गम यानी डीएमके पार्टी की स्थापना करते हैं। इस पार्टी के नेता एम के स्टालिन आज तमिलनाडु में राज कर रहे हैं। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस सरकारों के गिरने के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आजाद हो गया। अब मांग उठी कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बना दिया जाए, लेकिन चूंकि भारत में बहुत से ऐसे राज्य थे जहां हिंदी नहीं बोली जाती थी, न समझी जाती थी, वैसे में उनकी तरफ से हिंदी का विरोध किया जाने लगा। उन्हें डर था कि अगर हिंदी को एकमात्र राष्ट्रभाषा बना दिया जाता है तो बाकी भाषाओं के लोग पीछे रह जाएंगे और हिंदी बोलने समझने वालों को अतिरिक्त लाभ मिलेगा। इसलिए एक बार फिर हिंदी का विरोध होने लगा। इसलिए बीच का रास्ता निकाला गया कि राष्ट्रभाषा का मामला अगले पंद्रह साल तक के लिए टाल दिया जाए और सरकारी कामकाज की भाषा के रूप, रूप में हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी को साथ साथ रखा जाए। यानी पंद्रह साल तक के लिए अब हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी भी सरकारी कामकाज की भाषा बना दी गई। लेकिन पंद्रह साल बाद क्या? अब जैसे जैसे पंद्रह साल पूरे होने हुए, उससे पहले ही ये सवाल उठने लगा कि अंग्रेजी को आगे भी जारी रखा जाएगा या नहीं। लेकिन अब केंद्र सरकार इस मूड में थी कि किसी भी तरह अंग्रेजी से मुक्ति पाकर हिंदी को पूरे देश में स्थापित कर दिया जाए। केंद्र की आकांक्षाओं और तमिलनाडु के नेताओं के बीच ऐसी हिंसा का जन्म होता है जिसमें सरकारी आंकड़ों के अनुसार ही सत्तर लोगों की जान चली गई। हिंदी अंग्रेजी दोनों के एक साथ राजभाषा बनाए जाने की व्यवस्था के पंद्रह साल पूरे होने के बाद जो हिंसा का जन्म होता है, जिस आंदोलन का जन्म होता है, उनमें क्या हुआ, इन सब के बारे में पूरी कहानी जानने से पहले 30 सेकंड के लिए आज के इस एपिसोड के स्पॉन्सर Cambly app के बारे में बात कर लेते हैं। अंग्रेजी कितनी ज़रूरी है कितनी नहीं, ये आपको अपने जीवन में हर रोज़ पता चलती होगी, बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन सवाल यह है कि इसे सीखा कैसे जाए, ऊपर से फ्लुएंट इंग्लिश बोलना कैसे सीखें, क्योंकि कोई आसपास है ही नहीं जिससे बात करके इंग्लिश की प्रैक्टिस की जाए। यही Cambly app इस समस्या को सॉल्व करता है। ये एकमात्र ऐप है जहां आप कनाडा, यूएस और यूरोप के रहने वाले नेटिव स्पीकर से बात करके इंग्लिश की प्रैक्टिस कर सकते हैं। Cambly app पर आप प्राइवेट और ग्रुप में नेटिव ट्यूटर से बात कर सकते हैं, क्लास ले सकते हैं। Cambly app पर आपकी ही तरह इंग्लिश सीख रहे दूसरे देशों के लोगों से भी आप बात कर सकते हैं। Cambly की क्लासें बहुत महंगी नहीं हैं, बल्कि बहुत सस्ती हैं। अगर आप मेरे द्वारा दिए गए कूपन का इस्तेमाल करेंगे तो आपको पहले महीने की ग्रुप क्लास मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल सकती है, जिसका ओरिजिनल कॉस्ट तेईस सौ अठहत्तर रुपये है। यानी कूपन का इस्तेमाल करने पर साठ परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। ये कूपन है nine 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 S M S. Cambly app की लिंक आपको कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब वापस अपने वीडियो पर लौटते हैं। साल 1965 में अंग्रेजी और हिंदी दोनों को राजभाषा बनाए जाने की व्यवस्था खत्म होने जा रही थी। जैसे जैसे साल 1965 आती है, वैसे वैसे तमिलनाडु में हिंदी थोपे जाने की आशंकाओं को लेकर आंदोलन शुरू हो जाते हैं। तमिलनाडु में एंटी हिंदी आंदोलन के बढ़ने के पीछे एक कारण केंद्र में बदला हुआ नेतृत्व भी था। साल 1964 में ही नेहरू की मृत्यु हो जाती है, जो भाषा और संस्कृति की विविधता को लेकर नर्म रुख रखते थे। हिंदी भाषी राज्यों के अलावा बाकी राज्यों की समस्याओं को समझते भी थे और बराबर सम्मान भी देते थे। लेकिन नेहरू की मृत्यु के बाद लाल बहादुर शास्त्री देश के प्रधानमंत्री बने। शास्त्री के बाद मोरारजी देसाई, गुलजारी लाल नंदा जैसे प्रो हिंदी और शक्तिशाली नेता थे। इसलिए गैर हिंदी भाषी नेताओं को लगा कि 15 साल पूरे होते ही कहीं उनके ऊपर हिंदी लाद ना दी जाए। इसलिए 26 जनवरी 1964 की गणतंत्र दिवस के दिन भी तमिलनाडु में हिंदी के खिलाफ प्रदर्शन हुए। राज्य भर में तमिल छात्र हिंदी विरोधी सभाओं का आयोजन कर रहे थे। तमिलनाडु में चल रहे एंटी हिंदी प्रदर्शनों के दौरान संविधान के कुछ हिस्सों को भी जलाया गया, जिन हिस्सों में हिंदी भाषा का जिक्र था। एक तरफ सरकार द्वारा इन आंदोलनों को कुछ कुचलने की कोशिश की जाती, दूसरी तरफ तमिल पहचान के लिए लड़ रहे सभी छात्र संगठनों ने मिलकर the Tamil Nadu students anti Hindi agitation council बना ली। इस काउंसिल ने पूरे राज्य में एंटी हिंदी आंदोलन चलाया। अब 1965 की गणतंत्र दिवस नजदीक आने को होती है, इसलिए उससे कुछ दिन पहले ही यानी 16 जनवरी 1965 के दिन डीएमके पार्टी के मुखिया सीएन अन्नादुरई ने साल 1965 में आने वाले गणतंत्र दिवस को शोक दिवस के रूप में मनाने की घोषणा कर दी। उस समय केंद्र और राज्य दोनों में ही कांग्रेस की सरकार थी। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री मिंजुर भक्तवत्सलम ने इस बात के विरोध में ये कहा कि गणतंत्र दिवस को शोक दिवस के रूप में मनाने नहीं दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि जो संविधान विरोधी सभाओं में शामिल होंगे उन पर सख्त एक्शन लिया जाएगा। 26 जनवरी से एक दिन पहले ही डीएम के नेता अन्नादुरई और 3000 समर्थकों को हिरासत में ले लिया गया। इसी बीच मदुरई जिले में कांग्रेस और डीएम के समर्थकों के बीच हिंसा भड़क गई और यह हिंसा जल्द ही तमिलनाडु राज्य के अलग-अलग जिलों में दंगों का रूप लेने लगी। पुलिस ने छात्रों पर लाठियां चलाना और फायरिंग करना शुरू कर दिया।
आंदोलनकारियों ने भी पब्लिक प्रॉपर्टी को तोड़ना शुरू कर दिया। हिंदी में लिखे बोर्ड्स को उखाड़ना फेंकना शुरू कर दिया। रेलवे की संपत्ति को उखाड़ फेंक डाला। आंदोलनकारियों ने दो पुलिसकर्मियों को भी मौत के घाट उतार दिया। स्थिति को बिगड़ते देख मुख्यमंत्री भक्तवत्सलम ने पैरामिलिट्री फोर्स बुला ली, लेकिन यह हिंसा और अधिक हिंसक होती चली गई। सरकारी आंकड़ों की ही माने तो लगभग दो हफ़्ते तक चली इस हिंसा में सत्तर लोगों की जान चली गई। कुछ रिपोर्ट्स का यह भी कहना है कि करीब 500 लोगों की मौत हुई थी। तमिलनाडु में चल रहे एंटी हिंदी आंदोलन इतने तीव्र थे कि कुछ आंदोलनकारियों ने तो जहर खाकर खुद भी जान दे दी। 11 फरवरी के दिन केंद्र में मद्रास से आने वाले दो कैबिनेट मंत्रियों ने, यानी कि सी सुब्रमण्यम और ओवी अलागेशन ने नई लैंग्वेज पॉलिसी के विरोध में इस्तीफे दे दिए। कांग्रेस में भी दो गुट बट गए। जैसे तमिलनाडु में कांग्रेस के मुख्यमंत्री रहे के कामराज ने भी कहा कि तमिलों पर हिंदी भाषा नहीं थोपनी चाहिए। हारकर प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने ऑल इंडिया रेडियो पर आकर नेहरू द्वारा दिए गए आश्वासनों को दोहराया और कहा कि अंग्रेजी भाषा आगे भी जारी रहेगी और सिविल सर्विस परीक्षा के एग्जाम भी अंग्रेजी में ही होते रहेंगे। शास्त्री के संबोधन ने तमिलों को कुछ आश्वासन दिया और छात्र काउंसिल ने अपने आंदोलनों को स्थगित कर दिया। लेकिन शास्त्री के पीछे हट जाने के इस फैसले ने हिंदी भाषी राज्यों में राजनीति करने वालों को एक बड़ा मौका दे दिया। आरएसएस से जुड़ी राजनीतिक पार्टी जनसंघ, जो बाद में भाजपा बन जाती है, उसने दिल्ली की सड़कों पर जाकर अंग्रेजी के बोर्डों को काले रंग से पोतना शुरू कर दिया। कुल मिलाकर एंटी हिंदी आंदोलनों ने सबसे अधिक कांग्रेस को भारी नुकसान पहुंचाया। तमिलनाडु में कांग्रेस को ऐसा नुकसान पहुंचा कि तमिलनाडु से हमेशा के लिए कांग्रेस मिट गई। साल उन्नीस सौ सड़सठ में हुए तमिलनाडु विधानसभा चुनावों में कांग्रेस की हार हुई और डीएमके सत्ता में आ जाती है और सीएन अन्नादुरई तमिलनाडु के सीएम बन गए। इसके बाद से अब तक कांग्रेस कभी भी तमिलनाडु की राजनीति में नहीं लौट सकी और हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का राग अलापने वाली भाजपा भी यहाँ कभी भी खाता नहीं खोल सकी, क्योंकि तमिलनाडु भाषा और संस्कृति को लेकर एक संवेदनशील राज्य है। कांग्रेस पर एंटी हिंदी आंदोलनों का प्रभाव सिर्फ तमिलनाडु में ही नहीं पड़ा, बल्कि तमिलनाडु के पड़ोसी राज्यों आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल में भी कांग्रेस को नुकसान उठाना पड़ा। दूसरी तरफ भले ही प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने तमिलों को आश्वस्त कर दिया था कि आगे भी अंग्रेजी जारी रहेगी, लेकिन हिंदी प्रदेशों के नेताओं ने सरकार के आगे और भी बड़ी चुनौतियां खड़ी कर दी। अंग्रेजी के पंद्रह साल पूरे हो जाने के बाद प्रो हिंदी लॉबी अब किसी भी तरह का चेंज नहीं चाहती थी। अंततः इंदिरा गांधी ने भाषा के प्रति संवेदनशीलता दिखाते हुए 18 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ के दिन ऑफिशियल लैंग्वेज रेजोल्यूशन पास कर दिया। इस रेजोल्यूशन के अनुसार ये स्पष्ट कर दिया गया कि 15 साल पूरे हो जाने के बाद भी अंग्रेजी भाषा आगे भी सरकारी कामों में यूज होती रहेगी। तब से लेकर अब तक यही व्यवस्था लागू है। हालांकि बीच-बीच में भी जब भी सरकारों ने हिंदी को तमिलनाडु में निर्यात करने की कोशिश की, उन्हें भारी विरोध झेलना पड़ा। लेकिन साल 2014 में केंद्र में भाजपा की सरकार आने के बाद हिंदी के प्रचार प्रसार को लेकर काम बढ़ा। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि हिंदी का प्रचार बुरा नहीं है, किसी भी भाषा का प्रचार बुरा नहीं है, लेकिन जिस तरह हिंदी का प्रचार दक्षिणी राज्यों में करने की कोशिश की जाती है, वैसी ही कोशिश दक्षिणी राज्यों की भाषाओं को हिंदी भाषी राज्यों में सिखाने की कोशिश क्यों नहीं की जाती? ये सवाल है जो दक्षिण भारत में रहने वाले लोगों के द्वारा अक्सर पूछा जाता है। अगर केंद्र सरकार पूरे देश की है, अगर वो उत्तर प्रदेश की है वो तमिलनाडु की भी है, अगर वो राजस्थान की है तो कर्नाटक की भी है, अगर वो बिहार की है तो केरल की भी है, अगर हिमाचल की है तो तेलंगाना की भी है। वैसे में केंद्र सरकार या प्रधानमंत्री द्वारा सिर्फ हिंदी का प्रचार करना और बाकी भाषाओं को छोड़ देना बाकी राज्यों के लोगों में हिंदी के प्रति अलगाव की भावना को बढ़ता है। भाजपा आरएसएस की सरकार संस्कृत का प्रचार तो करती दिखती है, लेकिन ये कभी तमिल, तेलुगु, मलयाली या कन्नड़ भाषा का प्रचार क्यों नहीं करती? दक्षिणी राज्य के लोगों की दिक्कत यह है कि पहले उन्हें अंग्रेजी सीखनी पड़ती है, जो अब ग्लोबल लैंग्वेज बन चुकी है, उसके बाद वे हिंदी भी सीखें। सवाल यह है कि वे हिंदी क्यों सीखें? सिर्फ इसलिए कि उत्तर भारत की एक जमात चाहती है कि वे हिंदी सीखें। और अगर देश की एकता के लिए सिखाना है तो फिर ये प्रयास एक तरफा नहीं हो सकता, फिर तो दोनों की दोनों ही ओर के लोगों को एक दूसरे की भाषा सीखनी पड़ेगी। लेकिन ऐसा अक्सर देखने को मिलता है कि उत्तर भारत में हिंदी और अंग्रेजी के बाद कोई भाषा सीखने की बात आती है तो संस्कृत ले आई जाती है, लेकिन दक्षिण भारत की भाषाएं नहीं सिखाई जाती। जबकि संस्कृत का कोई सामाजिक और आर्थिक लाभ नहीं है, न उसे बोलने वालों की संख्या अधिक है। बहुत ही मामूली संख्या में लोग संस्कृत को समझ और बोल पाते हैं। बावजूद इसके दक्षिण भारतीय भाषाओं को संस्कृत के सामने भेदभाव का सामना करना पड़ता है। दक्षिण भारतीयों पर हिंदी थोपने का प्रयास अब भी जारी है, ये अब भी नहीं रुका है। जैसे मोदी सरकार के दौरान कस्तूरी रंगन कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में सिफारिश की कि तमिलनाडु समेत बाकी सभी गैर हिंदी भाषी राज्यों में एक क्षेत्रीय भाषा और अंग्रेजी के अलावा सभी सेकेंडरी स्कूलों में हिंदी पढ़ाई जानी चाहिए। इसके बाद एक बार फिर तमिलनाडु राज्य में विरोध हुआ। उन्हें एक बार फिर लगा कि उनके ऊपर एक अतिरिक्त भाषा लादी जा रही है, इसलिए डीएमके पार्टी के अध्यक्ष एम के स्टालिन ने चेतावनी देते हुए कहा कि अब कस्तूरी रंगन कमेटी ने मधुमक्खियों के छत्ते पर पत्थर फेंका है। वहीं दूसरी तरफ भाजपा द्वारा हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान की राजनीति को बढ़ावा दिया जा रहा है। कहीं ना कहीं ऐसे विचार देश की विविधता के लिए खतरनाक हैं। देश की एकता एक धर्म, एक झंडा, एक नेता, एक पार्टी, एक विचार, एक भाषा से नहीं आती। भारत इतना अधिक अलग-अलग संस्कृतियों और भाषाओं का देश है कि सब भाषाओं, संस्कृतियों और धर्मों का सम्मान ही भारत के हित में है। इससे ही भारत की एकता संभव है। लेकिन हमारी समझ कितनी संकीर्ण होती जा रही है, इसे राहुल गांधी के दिए भाषण और उसके प्रति आई प्रतिक्रियाओं से समझ सकते हैं। 2 फरवरी 2022 के दिन राहुल गांधी ने संसद में बयान दिया कि भारत एक यूनियन ऑफ स्टेट है, यानी अलग-अलग राज्यों का समूह है। ये कोई एक राजशाही नहीं है, इसमें सभी राज्यों का बराबर बराबर हिस्सा है, किसी का ज़्यादा या कम नहीं है। भारत की अलग-अलग भाषाओं और अलग-अलग संस्कृतियों को दबाया नहीं जा सकता। ये एक तरह से साझेदारी है, कोई राजशाही नहीं है। राहुल गांधी ने कहा कि ऐसा सोचा जाता है कि देश को केंद्र के जरिए शासित किया जा सकता है। जब जब ऐसा करने की कोशिश हुई है तब तब यह भ्रम टूटा है। राहुल गांधी ने आगे कहा कि भारत में हमेशा से बातचीत और साझेदारी के जरिए ही शासन किया जाता है। राहुल गांधी के इस बयान के बाद भाजपा नेताओं जैसे अमित मालवीय और तेजस्वी सूर्या तक सबने कहा कि राहुल गांधी देश को तोड़ने की बात कर रहे हैं। तमाम हिंदी चैनलों पर यह डिबेट चलाई गई कि राहुल गांधी का भाषण देश की एकता तोड़ने वाला है, लेकिन बात इसके एकदम उलट थी। तमिलनाडु का पूरा इतिहास बताता है कि भारत की एकता उसकी विविधता में है, उसके सम्मान करने में है, उत्तेजित राजनीति में नहीं है, उत्तेजित हिंदी राष्ट्रवाद से नहीं है। लेकिन हिंदी हिंदू हिंदुस्तान की राजनीति उत्तर भारतीयों की समझ को एकाकी बनाती जा रही है, उसे संकीर्ण बनाती जा रही है, जो अलग-अलग संस्कृतियों से भरे देश की एकता के लिए सही नहीं है। बहरहाल हिंदी हिंदू हिंदुस्तान की राजनीति को लेकर आप क्या सोचते हैं? अगर आपको अंग्रेजी के साथ-साथ कोई तीसरी भाषा सीखने के लिए बाध्य किया जाए तो आपकी क्या प्रतिक्रिया रहेगी? यहाँ बाध्यता की कह रहा हूँ, मर्जी से चाहे कोई भी भाषा सीख सकता है, लेकिन बाध्यता कितनी सही है इसे लेकर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। कमेंट बॉक्स में ही आपको हमारी वीडियो के स्पॉन्सर Cambly app की लिंक मिल जाएगी और वो कूपन भी मिल जाएगा। कूपन को इस्तेमाल करने के, के बाद आपको 60% तक डिस्काउंट मिल जाएगा। तो चैनल पर टहलने के अलावा उस लिंक पर भी टहल आइए। इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया भी दे दीजिए, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। यही सपोर्ट आपका चाहिए। तब तक के लिए नमस्कार।